हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ट्रक के टकर से घायल हुए स्कूटी सवार की मौत परिजनों ने चिकित्सकों पर लगाया इलाज में लापरवाही का आरोप मोर्चरी के आगे बैठे धरने पर शब उठाने से किया इंकार राजसान के बाड मेर में रविवार दुपहर को उतरलाई सडक मार पर एक ट्रक ने स्कूटी सवार व्यक्ति को टकर मार दी थी जिससे वो गंबीर रूप से घाल हो गया था जिसने रविवार रात उपचार के दोरान दम तोड़ दिया इस मामले को लेकर परिजनों ने चिकित्सकों पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए शब उठाने से इंकार करते हुए मोर्चरी के आगे धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया है उनकी मांग है कि लापरवाही के खिकित्सकों के खिलाफ कारवाई की जाए बार्डमेर के ग्राविन थाना इलाके में उतरलाई सड़क मार पर अविवार दुपहर को एक ट्रक ने स्कूटी सवार को टकर मार दी थी जिससे आसवास के लोगों ने बार्डमेर के मेडिकल कॉलेज अस्पतार में भरती करवाया था वही रात को ही उसने उपचार के दौरान दम तोड़ दिया वही इस पूरे मामले को लेकर आज परिजनों ने किसकों पर इलाज में लापरवाही का आरोप लगाते हुए मोचरी के आगे धरने पर बैट रहे है वही परिजन लापरवा चिकित्सकों के खिलाफ कारवाय की म समाज के हरीज जांगिट ने बताया कि कर रविवार को उतर लाए के पास नवला राम स्कूटी पर सवार होकर अपने घर जा रहे थे और तभी तेज रफ्तार ट्रेलर ने टकर मार दी जिसे मेडिकल कॉलेज के राजकिया अस्पताल में दोपहर दो बज़े लाया गया था परिवार का आरोप है कि शाम आठ बज़े तक डॉक्टरों से बार बार पूछा गया तो कहा नॉर्मल है ना ही होने रेफर किया ऐसे में इलाज में लापरवाही की जिसकी वज़ा से रात में उनकी मौत हो गई अब हमारी मांग है कि लापरवाद चिकित्सकों के खिलाब कारवाही की जाए नहीं तो हम शब नहीं उठाएंगे हैट कॉंस्टिपल पदमा राम ने बताया कि कल दोपहर को उतरलाए के पास और स्कूटी में भिढ़न्त हो गई जिसे स्कूटी सवा नवला राम पुत्र बगवाना राम निवासी छितर का पार घायल हो गया था जिसे मेडिकल कॉलेज अस्पतार में भर्ती करवाया गया था जिसकी रात में मौत हो गई थी परेजनों के रिपोर्ट के आदार पर मामला दर्च किया गया है वही परेजन का आरोप है कि चिकित्सकों पर लाप परभाही की विज़ा से घायल की जान गई है समाज के लोग मोचरी के आगे बैट कर वारता कर रहे हैं जागरुक टेवी के संबादाता से बात करते हुए पदमा राम हैट कॉंस्टेपल इनोने ये का मौके पे गई मज़रूब गुला के गौवर्मेंट वास्पिल्म में परती करवाया गया था और दोनों वाहनों को दस्तियाब कर ठाना लेकर आई फिर साम के समय पुलीस ठाना नागाना के अंदर उक्त गटना के बारे में मुख्दमा दर्ज हुआ जो अनुसंदान जारी है राद को मज़रूब नवला राम के ऑस्पिटल बाढ़ मेर में के राद को मरती होगी थी जिसकी डेड़ बॉडी अभी सव मर्दा का मौसर्ट गुला बाढ़ मेर में है अभी परिजनों का कहना है कि इलाज की दोरान डॉक्टरों की कुछ लापरवाई के वज़े से मरती हुई है इस वज़े से इनका समाध आपस में वारता लाप कर रहा है जागरोग टिवी की बार में से ठाकर राम मिगवाल के रिपोर्ट